Jai Hind दोस्तों, मैं Nirbhay आपका एक बार फिर से Tech Fully channel में स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी पिछली C++ की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि रेफरेंस वेरिएबल आपके क्या होते हैं, और आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऑपरेटर्स बताऊंगा। हालांकि ऑपरेटर्स आपके सी से ही कुछ रिलेटिव होते हैं C++ के अंदर, क्योंकि C++ जो है वो आपका सुपर सेट है सी लैंग्वेज का। तो कुछ जो आपके logical, relational operator, comparison operator, arithmetic operator, assignment operator, ये जो ऑपरेटर्स हैं वह आपके C++ के अंदर भी काम करते हैं। पर एडिशनली C++ के अंदर कुछ और ऑपरेटर हैं, जिनमें से आपका एक है scope resolution operator. Scope resolution operator के बारे में हम आज जानेंगे। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं समय समय पर आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। तो दोस्तों, अपना कैसे बर्बाद है वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, जो आपका लोकल वेरिएबल होता है वो एक स्कोप के अंदर काम करता है। यानी कि सपोज कीजिए आपके पास एक फंक्शन है, तो उस फंक्शन के जो आपके कर्ली ब्रैकेट्स होंगे, उन कर्ली ब्रैकेट का जो एक स्कोप होगा उसके अंदर ही आपका एक वेरिएबल काम करेगा। अब अगर आपके पास उसी सेम वेरिएबल नाम का एक सेम नाम से एक और ग्लोबल आपका वेरिएबल है, तो आप उसको अगर यूज़ करना चाहते थे सी के अंदर, तो आप उसको इतने आसानी से यूज़ नहीं कर सकते थे, या फिर कोई और फंक्शनैलिटी नहीं थी सी के अंदर जो कि आपका एक ग्लोबल वेरिएबल को यूज़ कर सके। वहीं C++ के अंदर एक इस प्रकार का ऑपरेटर आया है जो आपका ग्लोबल वेरिएबल को लोकली जहां आप चाहेंगे जिस पोजीशन पे वहां आप उसको एक्सेस कर सकते हैं, और इसी ऑपरेटर का नाम है आपका scope resolution operator. Scope resolution operator आपका ग्लोबल वेरिएबल को लोकली कहीं भी यूज करने के लिए यूज होता है। अब ऐसे में आपका लोकल वेरिएबल और ग्लोबल वेरिएबल हो सकता है सेम नाम एग्जिस्ट कर रहे हो, जैसे कि आपने लोकल में एक वेरिएबल बनाया, मैं आपको दिखा देता हूं करके। अब सपोज कीजिए आपके पास एक वेरिएबल है ए। अब ये वेरिएबल आपका लोकल वेरिएबल कहलाएगा इस स्कोप में, ये कर्ली ब्रैकेट के अंदर, और आपके पास एक और वेरिएबल है जिसका नाम है इंट ए, और क्योंकि ये कर्ली ब्रैकेट के अंदर नहीं है, किसी स्कोप के अंदर नहीं है, तो आप इसको बोल सकते हैं कि ये आपका एक ग्लोबल वेरिएबल है और जो नीचे वाला है वह आपका एक लोकल वेरिएबल है। तो जब आप अपने प्रोग्राम में लिखेंगे ए, कहीं भी ए लिखेंगे, तो वो वैल्यू एक्सेस करेगा आपके लोकल वेरिएबल की। बाय डिफॉल्ट आज जब भी किसी एक वेरिएबल को यूज कर रहे होते हैं तो जो भी उसका लोकल स्कोप के अंदर वैल्यू होता है वो उसी को यूज करता है। अब आप यहाँ देखेंगे, जब आपने ये ए लिखा तो इसका लोकल स्कोप जो है वो आपका ये वाला है, और इसके अंदर आपका ये वाला जो वेरिएबल है ए यहाँ डिक्लेयर्ड है, तो ये इसकी वैल्यू को उठाएगा, ना कि ऊपर वाले ग्लोबल वेरिएबल की। अब ऐसे में अगर आपको C++ के अंदर ये ऊपर वाला या फिर जो ग्लोबल वेरिएबल है वो आपको यूज करना है, उसके लिए एक ऑपरेटर है जिसका नाम है Scope Resolution Operator. इसका एक सिंबल होता है, वो है आपका डबल कॉलन साइन। जब भी आप ये डबल कॉलन लिखेंगे इसका मतलब है Scope Resolution Operator. तो जब भी आपको एक वेरिएबल, ग्लोबल वेरिएबल यूज करना है तो आपको लिखना है syntax double colon sign, then आपको लिखना है वेरिएबल का नेम। तो ये जो सिंटैक्स है वह आपका Scope Resolution Operator का। तो अब एक इसका हम प्रैक्टिकल समझ लेते हैं वो किस प्रकार से होगा। एक प्रोग्राम लिखते हैं और उसमें समझने की कोशिश करते हैं। नेम स्पेस को इंक्लूड कर देते हैं using namespace standard std।
Then int main function के अंदर हम जाते हैं और यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ए नाम से डिक्लेयर कर देता हूँ, जिसके अंदर मैं इनिशियलाइज कर देता हूँ फाइव। देन मैं यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ सी आउट ए की वैल्यू को, ठीक है। और क्योंकि इंट मेन है तो रिटर्न टाइप मैं इसमें जीरो रिटर्न कर देता हूँ। तो ये सिंपल सा प्रोग्राम है, जैसे कि एक हेलो वर्ल्ड के प्रोग्राम होता है आपके C++ के अंदर। ऐसे में जब आप ए को प्रिंट करेंगे तो ये फाइव को प्रिंट कर देगा। पर आप सपोज कीजिए कि आपके पास एक ग्लोबल वेरिएबल भी है जिसका नाम भी ए ही है, तो इंट ए, इसकी वैल्यू जो है वो आपकी टेन है। अब आपको अगर ये टेन यूज करना हो तो वो आप किस प्रकार से करेंगे, पहले हम इसको एक बार एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे मेरे आउटपुट स्क्रीन पर आया फाइव, यानी कि मेरा जो लोकल वेरिएबल था ए वो प्रिंट हुआ। अब अगर मुझे ऊपर वाला वेरिएबल को यूज करना है तो उसके लिए मैं Scope Resolution Operator का यूज करूंगा। स्कोप रिसोल्यूशन का यूज करने के बाद आपको डबल टाइम कॉलन का यूज करना है। जब आप डबल टाइम कॉलन का यूज करेंगे तो ये स्कोप रिसोल्यूशन में बदल जाएगा, यानी कि आपका जो ग्लोबल वेरिएबल था इंट ए वाला इसको यूज करेगा। मैं सेव करके दोबारा से इसे कंपाइल करके आपको दिखाता हूँ इसका आउटपुट आखिर क्या आता है। तो आप यहाँ देखेंगे इस बार जो आउटपुट आया वो हमारे पास टेन आया। अब अगर आपको फाइव भी चाहिए होता तो आपको लिखना होता सिंपल सी आउट को मैं कॉपी करता हूँ और यहाँ से आपको स्कोप रिसोल्यूशन हटाना था, कंट्रोल एस से सेव करना था। वापस चलते हैं, कंपाइल करते हैं। तो आप यहाँ देखेंगे पहले फाइव प्रिंट हुआ, देन टेन प्रिंट हुआ। स्पेस आपको नहीं दिख रहा है, आपको दिख रहा है फाइव वन जीरो, तो स्पेस नहीं लगाया है, पर पहले फाइव प्रिंट हुआ देन आपका टेन प्रिंट हुआ। तो Scope Resolution Operator आपका बेसिकली ग्लोबल वेरिएबल को कहीं भी यूज करने के लिए काम आता है।